यह वो वीडियो है जो कल यानी 30 मार्च को सोशल मीजिया पर तेजी से वारल हुआ वारल वीडियो में मुक्तार अंसारी के भाई अवजाल अंसारी गाजीपुर की डियम से फिर गए गरसल मुक्तार अंसारी के अंतिम सर्सकार के दोरान उनके भाई और सांसत अवजाल अंसारी की गाजीपुर की डियम से मिटी देने को लेकर बहस हो गई ये बहस तब हुई जब कुछ लोगों को मुक्तार अंसारी की कबर पर मिटी देने के लिए कब्रिस्तान के अंदर जाने से पुलिस प्रशासन ने रोक दिया था जिसके बाद बहस का वीडियो वारल हुआ था वीडियो में अफजार अंसारी ये कहते पाए गए कि आप किसी को मिटी देने से नहीं रोक सकती है इस पर गाजीपुर की डियम आरे का अखोरी ने कहा कि परिवार के लोग मिटी दे सकते हैं क्या पूरा शहर मिटी देगा वहीं डियम की बाद खत्म होते ही अफजाल कहते हैं कि कहीं का कोई भी व्यक्ति मिटी देने जा सकता है देखिए अफजार अंसारी और डियम के बीच हुई बहस का पूरा वीडियो बेर्योस देने के लिए लिए किसी पर्मिषन की देढ़ के लिए करदमा नहीं जहां के भी कोई मत्टी देना चाहेँगा वो देगा इसासर इन दॄह में कोई दी अटे हुई लिए नहीं लेगा, 144 के बाद भी किसी की मट्टी और जनादे के लिए आप भी रोखो होगा अफजार अंसारी और गाजीपुर की डियेम की पहस का वीडियो वाइरल होते ही कई तरह की बाते भी हुई वहीं अब इस गटना पर यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री और सपा अध्यक्ष अकलेश यादव ने पोस्ट किया है अकलेश ने एक्सपर लिखा है नाइन साफी की हद तो देखो अब तो मिट्टी तक पर एतराज है नबूल तो ये हुक्म राम कयामत तक न हुआ किसी का राज है अफसाल अंजारी और डियम की बहस पर अखलेश यादव का पोस्ट अब वाइरल है अखलेश ने अपने पोस्ट के जरिए यूपी की योगी सरकार पर तंज कसा है बतादे अखलेश यादव लगातार अपने पोस्ट के जरिए यूपी सरकार और कानून विवस्था पर हमलावर रहते हैं